लड़के लोग थे उन्हें बोला कि लड़की यह प्लीज दाने पर यह सब मत करो फिर यह सब कहा सुनी में जाना हमको टाइम मिला हम वापस गाड़ी में बैट रहे और गाड़ी लॉप करके फिर पटा-पट वहां से निकलने लगे घर की तरह घर से वाद थोड़ा एलागे भरतपूर पुलिस टेशन है तो गुर्बाश ने बोला जब हम बाहर हैं और हमारे पस एक गाड़ी का रिजिस्ट्रेशन नमबर था तो हमने बोला हम कंप्लेट करते में फिर घर वापस जाएगे भरतपूर पुलिस टेशन हम पहुंचे और ज करते में नहीं थे तो मैंने उसे पूचा कि यहाँ पर ओपसर इंचार्ज कॉन है उनने बोला वही है तो मैंने उनको एक लिखने के लिए बोला उनको मैंने एक्स्प्लेइन किया पुरा इसरेंट जो भी हुआ तो मैं कोई मुझे ध्यान नी दिया मुझे उनको फिर से रि फिर निखिये गए और महां से चलते बनेगे उनने फिर भी कुछ आक्शन नहीं लिया और बोला जाके आप लुट चुप करके बढ़ जा हमारा पेट्रोल वेहिकल वापस आएगा हमारे सीनिय और ऑफिशन आएगे आप महीं बात करों कुछ आदे घंटे या चैले समेट म पेट्रोल वेहिकल वापस आई जिसमें से और दो फिमिल ऑफिसर्स और तीन मेल ऑफिसर्स आया और फिर उन लेडी ने उन सब को बताया कि मैंने गुर्बंच वहाँ पे उनको चीक चला रहा है और उनके साथ मिस्भीव कर रहा है हमने फिर से वापस रिपेट किया कि हमें बस F.I.R. लिखके वहाँ से निकलना है फिर एक मेल ऑफिसर्स ने एक पेपर और कलम दुबंच को दिया कंप्लेंट लिखने के लिए और जैसे ही वह एक लाइन लिखना कतम किये थे उतने मेरी पीछे से एक मेल ऑफिसर्स ने उनको आके पकड़के उनको पुरा जब लोगप में डाला तो कर मैं बहुत ही उनको बहुत ही जोर से बोली कि आप यह नहीं कर सकते हैं और यह लिगर है क्योंकि वो मिलिट्ल आदमी में है और आप उनको सेल में नहीं नहीं ले सकते हैं और मैंने उनको एक्स्प्लेंटी कर रहा है कि मैं एक लायर हूं और मै मुझे समझ रही हूं कि आप ये लुकर रहे हैं, क्रिमिनल याप नहीं कर सकते हैं। फिर वो मुझे अभी उस करना शुड़ किये वानों को भी में आपिसर्, ओडिया में कि तु आम को करो वेसी बते हूं। और फिर बहुत सारे अभी उसे दिये हूं। मैंने फिर अपना फोन निकाला और फिर में उनको रेकॉर्ड करने लगी कि आप क्यों नहीं लिख रहे हैं मेरा फिर पड़ाया। मुझे रीजन नहीं पता है अभी भी मैं जो सोच पा रही हूं। मेरा उनको इतना बोलना और उनको रेकॉर्ड करना, उनको जाहिए गुषा गिलाया. और इसलिए उतने में इस फीमेल ऊफिसर ने आके मुझे बाल पकड़ते में खीचा। जब खीचा उपने में और एच लेडी में उनको जाइन करते हुए मुझे थपड़ माना नीचे इगराया और फिर तीन लेडी ओफिसर्स मेरा बाल खीचते हुए गसीब के मुझे ले जा रहे हुए और इसी बतेगू और फिर बहुत सारे अभी उसस दिये हुए मैंने फिर अपना फ़ो नकाला और पर मैं उनको रेकोर्षाण करने गाधी कि आप क्यू नहीं लिख रहे हो मेरा फायर प्ला है मुझे रिजन नहीं पता है अवी भी तो 9 most पा रही हूं मेरा अंगो इतना बोलना और उनको रेकोर्ड करना उनको जाह सा हुए और इसलिए उतने में एप्याड़ ले मैं फिमेर ओफिसर ने आके मुझे बाल पकड़ते वे खीचा, जब खीचा में और एक लेड़ी ने उनको जान करते वे मुझे थपडमाणा और नुछी दिदाया, और फिर तीन लेड़ी ओफिसर मेरा पाल खीचते वे गसीद के मुझ मैं जितना भी स्ट्रागल कर पाई मुझे बचने के लिए दीवार पकड़के उनको फाइट करते तो मुझे दिख रा था उनके अंके हाथ पैर मैं स्ट्रागल और फाइट करने की कोशिच कर रही थी उतने में एक लेडी ऑफिसर ने मेरा गला दबाने की कोशिच की तो मैंने उनके हाथ पर फाइट किया कि मुझे छोड़िये आप नहीं कर सकते लिए सब्सक्राइब कर रही थी तक में स्क्रीन करती रही फार है कि में स्ट्राइब कर रहे हैं और अपने लेडी ऑफिसर को बोले तक दूतर ने की जा से पाटी कोशिची बहार के सुनी बबर तो फिर मुझे और खिशन लगे और यह सुनते ही कि वो रूम में लेके जाएगी मुझे मुझे मैं और हाइपर हुई और मैं और चला रहे जाकेट रिमूफ किया और उसी जाकेट से मेरे हाथ पीछे बांदे और एक लेडी ऑफिसर के सकाफ से मेरा स्पेर बार दे अधे और सुम्री लेके रूम में जब डाला तो मेल ऑफिसर मेरे हाथ पे और एक अटोमी मेरे पेर पे ना बेट देके खड़े हो गए ताकि मैं और एक female officer मुझे continuously face पे किक करती रही बॉडी पे मारती रही और फिर मुझे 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 छोड़ दिया था करीबन 15-20 और मैं चला ही रही थी continuously तब फिर 6 बजे उनके IIC ने आना था तो IIC फिर रूम एंटर करते हैं और वापस तीन लेडी ओफिसर एंटर करते हैं मुझे और फिर वापस मुझे पेट रहे थे और फिर IIC ने मुझे चला के बोला कि कहें कि इते पार्टे मुंडो कर चू तो रकॉर्ण ही ची जिन मैंने उनको बताया कि अगर आप यहां पे सी पाया इसी ने अपना शॉर्ट रूम टेक आप करके अपना पैंट नीचे करके अपना प्राइवेट पार्ट निकालके मेरे मुग के सामने मिला के बोला कि तू कहते थरो ने मुग की चुपको हो तो उसके बाद यह एक्शन लेकर आप लॉस्ट और वोग की मारा पीटी तो हो रहा अब यह नहीं हो सकता मेरे साथ तो मैंने अपना फेस ग्राउंड में ही ऐसे अंदर दबा दिया था और मैं बस प्लीज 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 नो प्लीज नो चिला रही थी उसके बाद वो लोग फिर प्रहट चले गए और कुछ देर के बाद गुर्बन चाहे पंदर भी समट और मैं चला ही रही थी गंटे में सुपकर पिस छे पाज गया होंगी क्योंकि मुझे पता था कि छे बजे उनके आयासी ने आना था तो आयासी फिर रूम एंटर करते है और फिर वापस तीन लेडी ओफिसर रेटर करते हैं मुझे और फिर वापस मुझे पेट रहे थे और फिर आयासी ने मुझे चला के बोला कि कहें कि इते पार्टे मुंड़ कर जो तो रोकॉर्ड ने ची जिन मैंने उनको बताया कि अगर आप यहां पे सीनियर हैं और अभी अपना शर्टे मुझे टेक आउट करके अपना पैंट मीचे करके अपना प्राइवेट पार्ट निकाल के मेरे मुझे सामने रिला के बोला कि तू कहते धरो न्योग की चुपको हो तो उसके बाद यह एक्शन देखे I had lost all book की मारा पिटी तो हो रहा अब यह नहीं हो सकता मेरे साथ तो मैंने अपना फेस ग्राण में ही ऐसे अंदर दबा दिया था और पर मैं बस प्लीज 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 नो प्लीज नो चिला रही थी उसके बाद फूलो फुल पहर चले गए और कुछ देर के बाद गुर्वन चाहे और उन्होंने मुझे फ्री किया खुला मुझे अंटाय किया और मुझे लेके जाके रेसेप्शन तक बैठे तब तक प्लीज प्लीज अचुके थे उस पुलेस्टिशन में फिर हम उनके रूम के अंदर जाके उनको बताने की कोशिश की कि ऐसा ऐसा हुआ है उन्होंने भी हमको डांट के और हमें ही जड़त बता के बाहर बैठने को बोला मेरे साथ बूटालिटी हुई है तो बहुत बहुत बने के बाद अन्होंने अपने पुलिस वेहिकल में दो मेल ऑफिसर्स और तीन फीमिल ऑफिसर्स के साथ सम हस्पिटल बेज़ा जहां पर मेरा मेरा मेडिकल होना शुदू होगी मेडिकल से मैं बापस मेडिकल सम में पांच छे जटे रही होंगी जांते उन्होंने स्लोली पहले और्थो आये गाइने आये नियूरो आये जेनरल मेडिसन आये आके मेरे को चेक किया मेरा जौटा वा था डांट वा था तो एक मैक्सिप ऐस्योलोजिस ने भी आके मेरे को कि सीटी चाहिए होगा एक्सरे चाहिए होगा वापस फाइफ पीम को वापस भरत को पुलिस टेशन पहुंचे होगा हम फिर वहां पर लोग अपने पेपर बॉक कर रहे ते और बोलक लिए हम मेरे अगेंस्ट एपाया है कि मैंने पुलिस टेशन आके पुलिस ओफिशल्स क साथ बीटिंग किया है उनको अभी मुस किया है फिजिकली और उसी के लिए मेरे अगेंस्ट एपाया रहे है फिर आराउंड एट पीम एप पुलिस मान में लेके मुझे बोला कि बस कुछ पेपर वक के आपको ले जा रहे है अभी तक भी मुझी नहीं बताये दिया कि मैं मेरे खिलाब एफाया है मेरे खिलाब कोई चार्च शीट है